नमस्कार, मेरा नाम Pramod Singh है और आज मैं आप लोगों के बीच डिस्कशन करने वाला हूं कि किस तरीके से आप लोग सीटेट का एग्जाम क्वालिफाई कर सकते हो। ये जो वीडियो मैं बना रहा हूं इससे पहले थ्री टाइम्स मेरा सीटीईटी क्वालिफाई हो चुका है। ये जो 2021 वाला है ये भी आप लोगों के लिए क्वालिफाई किया है। साथ ही साथ एच टेट, रीट ये भी क्वालिफाई है, एमपी टेट भी क्वालिफाई है। अब यहाँ पर जो वास्तविकता है वो है मार्क्स की, कहाँ कितने आप लोगों के मार्क्स आ सकते हैं, किस तरीके से आप उनको गेन कर सकते हैं। लेकिन कुछ लोग अभी इतनी बुरी स्थिति में हैं कि क्वालिफाई भी नहीं कर पा रहे हैं। तो ये जो मैं वीडियो बना रहा हूँ सिर्फ उन लोगों के लिए बना रहा हूँ जिनको काफी ज्यादा डिफिकल्टी होती है पास होने में ही, in the sense qualify marks लाने में। सिक्सटी परसेंट पर आप लोग क्वालिफाई करते हो और सीटेट में सिक्सटी परसेंट के लिए आप लोग काफी परेशान होते हो। नाइन्टी नंबर पर जनरल भी आप लोगों का क्वालिफाई हो जाता है। तो ये काफी ईजी है। मैं आपको बताऊंगा किस तरीके से क्या-क्या स्ट्रेटेजी आप लोगों को रखना है। सबसे पहले यदि आप लोगों को जिस तरीके से मेरे सीटेट में इस बार हंड्रेड मार्क्स आए हैं, एमपी टेट हंड्रेड और यहाँ पर लास्ट जो सीटेट था उसमें भी अप्रोक्सीमेट जो स्कोर है वो इतना ही हो रहा है। अभी जितना ज़्यादा प्रैक्टिस बढ़ता जाएगा ऑटोमेटिकली मार्क्स बढ़ते जाएंगे, वन ट्वेंटी, वन थर्टी तक इजीली आप लोग गेन कर सकते हो, कोई बड़ी बात इसमें है नहीं। ठीक, तो आप लोगों को मोस्टली फोकस करना है किस चीज पर। सबसे पहले आपको देखना है प्रीवियस ईयर जो भी आप लोगों का आया हुआ है। अब यदि हम लोग बात करें सीटेट में तो हर साल आप लोगों का एग्जाम हो रहा है, कुछ डिफिकल्टी इसमें आप लोगों के लिए है नहीं। इजीली आपको प्रीवियस ईयर पेपर मिल जाएंगे जिनसे आप लोगों को पैटर्न का पता लगता है कि एग्जाम में क्या पूछा जा रहा है, क्या नहीं पूछा जा रहा है। जो भी पूछा जा रहा है और यदि आपको नहीं आता है तब आपको उसे पढ़ना है, उस टॉपिक को आप लोगों को स्टडी करना है। जब मैंने इस तरीके से पढ़ाई की है, मैंने प्रीवियस ईयर पेपर को लगाया, प्रीवियस ईयर पेपर को जब आप लोगों ने पढ़ा नहीं है तो फिर प्रीवियस ईयर को आप लोग सॉल्व भी नहीं कर पाओगे। ठीक है, तो आपको शुरुआत ही प्रीवियस ईयर से करना है। प्रीवियस ईयर को जब आप पढ़ेंगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा किस तरीके के क्वेश्चन आप लोगों के आते हैं। उसके बाद आप लोगों को क्लासेस लेनी है और क्लासेस जब आप लेंगे किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड आप लोग उसका डिटेल कोर्स कहीं पर भी देखेंगे, आप ऑनलाइन ऑफलाइन कहीं पर भी पढ़ते हैं, तो ऐसी कंडीशन में क्या है आप लोगों को पता रहेगा कि उसमें से क्या पूछा गया है पिछले समय में, क्योंकि आप लोगों ने ऑलरेडी प्रीवियस ईयर लगा करके रखे हैं। ये इंपॉर्टेंस होता है, जिस समय आप लोग पढ़ते हैं तो आपको आइडिया लग जाता है कि कैसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और हम लोगों को इन सारे क्वेश्चन को किस तरीके से एक्सप्लेन करना है, किस तरीके से उनमें टिक मार्क लगाना है, किस तरीके से ऐसी कंडीशन से निकलना है। तो पहले तो आप लोगों के दिमाग में एक एग्जाम पैटर्न तैयार हो जाता है, जिससे क्या है आप लोग पढ़ते हैं तो उस समय ऑटोमेटिकली आप लोगों के क्वेश्चन साइड होते जाते हैं। आपको पता होता है कि ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा तो उस पर ऑटोमेटिकली आप लोगों का फोकस बढ़ता जाता है। अब जब आप लोगों का सिलेबस कंप्लीट हो जाता है, जब चीजें आप लोग पढ़ लेते हैं, अब बारी आती है मॉक टेस्ट की।
मॉक टेस्ट वास्तविकता में कह सकते हैं कि वो दर्पण है जो एग्जाम हॉल में जाने से पहले ही आप लोगों को अपनी असलियत दिखा देता है। यदि आप लोग मॉक टेस्ट देते हैं तो आपके 100 आउट ऑफ 100% जो मार्क्स आपके मॉक टेस्ट में आ रहे हैं, लगभग 5 से 8 नंबर का डिफरेंस आएगा एग्जाम हॉल में, वो भी बढ़ ही जाएंगे, कम होने के चांसेस है नहीं। नाइन्टी परसेंट इंक्रीजमेंट होता है 2 3 4 नंबर का, है ना, डिक्रीजमेंट की कोई कंडीशन वहां पर नहीं बनती। तो जो आप लोग मॉक टेस्ट लगाएंगे उससे ऑटोमेटिकली आप लोग को अंदाजा लग जाएगा। फिर मैं आप लोगों को रेगुलर जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसके ऊपर काफी सारे वीडियोस अवेलेबल करवाऊंगा, यदि आप चाहते हैं तो बताइए जरूर, ठीक। साथ ही साथ आपको मॉक टेस्ट लगातार यदि लगा सकते हैं तो देते रहिए, हर संडे को एक मॉक टेस्ट तो देना ही, जिससे आप लोगों को एक ओवरव्यू पता लग जाएगा। एनसीईआरटी को फॉलो कीजिए, यदि फिफ्थ क्लास तक के लिए आप लोग दे रहे हैं, उससे ऊपर भी दे रहे हैं तो एनसीईआरटी को फॉलो करना है, क्योंकि इससे बाहर आप लोगों का आता ही नहीं है, ठीक है ना। एनसीईआरटी को फॉलो करेंगे तो कहीं से कहीं तक कोई भी जो है डाउनफॉल आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो मैं आपको बेसिकली एक छोटी सी अप्रोच बताना चाह रहा हूं। साथ ही साथ मुझे काफी अच्छा लग रहा है कि ये एग्जाम जो है निकल गए, हालांकि इनसे कोई जो है आप लोगों का बहुत एक जय जय होने वाली है नहीं। काफी सारे लोगों के जिंदगी के एम्स होते हैं। मैंने इसको डीएलएड जब मैंने किया था, वीटीसी भी कहते हैं आई थिंक यूपी में इसको, है ना, तो जिस समय मैंने इसको किया था सेम टाइम पर मेरा जो है कॉलेज में ही हो गया था सीटेट क्वालिफाई। लेकिन जो मैंने उस समय देखा कि काफी सारे लोग मेरे संग वाले काफी परेशान हैं, मतलब वो पढ़ भी रहे हैं, even so much intelligent they are, लेकिन फिर भी डी जो सीटेट क्वालिफाई नहीं। रीजन यहाँ पर जो कह सकते हैं एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी की उनके पास कमी थी। ज्ञान ज्यादा होने से यहाँ आज कुछ नहीं होने वाला। ज्ञान आपके पास वो होना चाहिए जिसकी जरूरत है, ज्यादा ज्ञान की कोई वैल्यू नहीं है। एक सिलेक्टेड जो पूछा जा रहा है उन चीजों के बारे में आपको जरूर जानकारी होना चाहिए। सो मुझे उम्मीद है कि छोटी सी बातें जो मैंने आपको बताई हैं वो आपके काफी ज्यादा काम आने वाली हैं। अब धीरे धीरे मैं इससे रिलेटेड आप लोगों के लिए सेशंस भी लेकर के आऊंगा, तो आप mcg learn को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। Thank you so much, bye, take care, love you all. मिलते हैं किसी नई वीडियो में जिसके साथ लगातार आपका हौसला जायज किया जाएगा। ये वीडियो आप लोग अपने मित्रों के साथ जरूर शेयर करना, जिससे उनको भी काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी और जिस तरीके से लगातार मैं आप लोगों के साथ इंटरेक्ट हो सकूं। Thank you so much, bye, love you lot.